जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज की इस वीडियो में हम 21 जनवरी 2021 को RRB NTPC का जो एग्जाम हुआ है उसके पहले शिफ्ट में पूछे गए जीके और Current Affairs के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको मिल जाएगी Telegram पर। तो Telegram पर आपको सर्च करना है KV GuruJi, जहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आज आपने भी पहले शिफ्ट में एग्जाम दिया है तो नीचे कमेंट में और कौन से प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में जरूर बताइएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले पूछा गया था कि पहला पंचवर्षीय योजना कब से कब तक लागू हुई थी, कौन सी? हमारे फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के बारे में पूछा गया था। तो ध्यान रखिएगा ये जो फाइव ईयर प्लान है वह उन्नीस सौ इक्यावन से चला था उन्नीस सौ छप्पन तक। इसी प्रकार से दूसरे की बात करते हैं तो उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक था। फिर तीसरा हमारा चला था, पहला जो प्लान हॉलिडे था ये उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक था। उसके बाद में आठवें स्थान पर हमारा रोलिंग प्लान आया था उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक। तो ये हमारे पांचवें प्लान के बारे में आया था। तो ये सारे जो प्लान हैं उनके बारे में आपको ध्यान रखना है। और वर्तमान में हमारे देश में कुल मिलाकर के बारह फाइव ईयर प्लान आ चुके हैं, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। हालांकि अब फाइव ईयर प्लान नहीं आते हैं, अब उनके स्थान पर नीति आयोग नाम की एक संस्था गठित की गई है। और इन सभी लोगों का धन्यवाद जिन्होंने आज Telegram पर और Whatsapp के माध्यम से हमें आप ये प्रश्न भेजे हैं। और अगर आप भी आने वाले समय में एनटीपीसी का एग्जाम देते हैं तो इस Whatsapp नंबर पर या नीचे आपको Telegram का लिंक मिलेगी, वहां पर आप प्रश्नों को शेयर कर सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि जो हमारे संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन है उसके पहले महासचिव कौन थे? तो ध्यान रखिएगा पहले महासचिव थे ग्लैडविन जेब। कौन थे? ग्लैडविन जेब। तो आप सभी को ये याद होगा कि 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। कब? 24 अक्टूबर 1945 को। और उसके बाद में 2 फरवरी 1946 तक पहले इसके सेक्रेटरी जनरल थे जिनका नाम था ग्लैडविन जेब। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने एक्टिंग सेक्रेटरी जनरल के रूप में कार्य किया था। अगर आपको ऑप्शन में ट्रिगवे लाई मिलेगा तो फिर आप ट्रिगवे लाई के ऊपर क्लिक करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। वैसे अगर हम लोग संयुक्त राष्ट्र की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय आपको न्यूयॉर्क में मिलेगा जो कि अमेरिका में है। और एंटोनियो गुटेरेस जो कि पुर्तगाल देश थे हैं वह वर्तमान में इसके महासचिव हैं। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया था कि हिमालय की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पहली सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये है माउंट एवरेस्ट। और दूसरी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसे हम लोग कहते हैं गॉडविन ऑस्टिन, जो कि आपको पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर मिलेगी। तो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, जिसे हम लोग सागर माथा और चोमोलंगमा के नाम से भी जानते हैं। केटू हमारी दूसरी सबसे ऊंची है। कंचनजंघा जो कि हमारे भारत की आधिकारिक तौर पर सबसे ऊंची चोटी है, ये दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। उसके बाद में है लोत्से, फिर है मकालू, फिर है चोयू, उसके बाद में है धौलागिरी। तो ये सारी हमारे दुनिया की सबसे ऊंची चोटियां हैं, इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। और अभी हिमालय हमारा चर्चा में भी रहा था क्योंकि जो इसकी ऊंचाई है वह पॉइंट मीटर बढ़ गई है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी चोटियाँ हैं किस पर्वत रेंज में आती हैं, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि जो हमारे यहाँ की हिंदी भाषा है उसे किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में दर्जा दिया गया था। तो ये अनुच्छेद है आर्टिकल 343। कौन सा है? अनुच्छेद 343 के अंतर्गत हिंदी को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया था। और कई लोगों ने यह भी बताया कि एक प्रश्न यह भी पूछा गया था कि हमारी जो आठवीं अनुसूची है, यानी कि जो हमारे यहाँ पर एट्थ शेड्यूल है, इसमें कुल कितनी भाषाएं शामिल हैं। तो ध्यान रखिएगा इसमें शामिल है 22 भाषाएं। तो ये दोनों प्रश्न आज आपके पहले शिफ्ट में पूछे गए थे। फिर पूछा गया था कि भारत के जैविक ईंधन से संचालित पहला विमान कहाँ से चला था। तो ये विमान चला था 2018 में। ये आप देख सकते हैं न्यूज आर्टिकल ही मैंने यहाँ पर लगा दिया है। तो अगस्त 27 अगस्त 2018 की ये न्यूज है कि स्पाइस जेट ने भारत की जो पहली बायोफ्यूल से चलने वाली फ्लाइट है उसको संचालित किया देहरादून से दिल्ली के बीच में। कहाँ से? देहरादून से दिल्ली के बीच में। और शायद प्रश्न में यही पूछा गया था कि ये जो फ्लाइट थी वह दिल्ली से कहाँ के लिए चली थी। तो ध्यान रखिएगा देहरादून से दिल्ली के लिए चली थी। अच्छा, पिछले साल हमारा एक जेट विमान भी चला था लेह में, तो उस विमान का नाम क्या था वह आप नीचे कमेंट में बताएंगे। वह भी आपके बायोफ्यूल से ही चला हुआ था, तो उस विमान का नाम क्या है वह आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस यानी कि नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे कब मनाया जाता है। तो ये होता है 2 दिसंबर को। कब? 2 दिसंबर को ये मनाया जाता है, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी में 2 और 3 दिसंबर की रात को भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। कौन सी? भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। तो इसी के मद्देनजर यहाँ पर हम लोग राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर को मनाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और नीचे कमेंट में जरा ये बताइएगा कि ये जो आपकी भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी यह किस गैस के कारण हुई थी, तो ये नीचे आपको बताना है। फिर एक बहुत ही आसान सा प्रश्न पूछा गया था कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी। तो ध्यान रखिएगा इसकी स्थापना हुई थी 1944 में। कब? 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। इसकी वर्तमान में एमडी कौन है? तो एमडी है हमारी अंशुला कांत, जो कि एसबीआई की पूर्व एमडी थी। इसके प्रेसिडेंट की बात करते हैं तो डेविड मैल्पस इसके प्रेसिडेंट हैं। और मुख्य अर्थशास्त्री की बात करते हैं तो कार्मेन रीनहार्ट इसकी मुख्य अर्थशास्त्री हैं। तो ये सारे पॉइंट भी आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है। तो ग्रे रेवोल्यूशन, जिसे हम लोग धूसर क्रांति के नाम से जानते हैं, ये हमारे फर्टिलाइजर्स यानी उर्वरक के उत्पादन से संबंधित है। तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा याद रखना है कि ग्रे रेवोल्यूशन उर्वरक के उत्पादन से संबंधित है। फिर पूछा गया था कि आगा खां जो महल है वह आपको कहाँ पर मिलेगा। तो ये आपको महाराष्ट्र के पुणे में मिलेगा। कहाँ पर? महाराष्ट्र के पुणे में स्थित है आगा खान महल। निर्माण किसने करवाया था? तो सुल्तान मोहम्मद शाह आगा खां तृतीय के द्वारा इस महल का निर्माण करवाया गया था। तो इस महल के बारे में आपको ध्यान रखना है कि यह महाराष्ट्र के पुणे में स्थित है।
फिर पूछा गया था कि इनमें से किस राज्य के साथ नेपाल की सीमा नहीं लगती है। तो ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि नेपाल जो हमारा पड़ोसी देश है उसके साथ में पांच राज्यों की सीमा लगती है। कौन-कौन से? यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तराखंड है, फिर आपका उत्तर प्रदेश है, फिर है बिहार, उसके बाद में है वेस्ट बंगाल और ऊपर है सिक्किम। तो ये पांच राज्य हैं जिनके साथ में नेपाल की सीमा लगती है। ऑप्शन में वहाँ पर झारखंड भी शायद था, तो झारखंड आपका करेक्ट रहा होगा क्योंकि झारखंड के साथ में नेपाल की सीमा नहीं लगती है। परीक्षा में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि हमारी सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ में है, तो ये आप ध्यान रखेंगे बांग्लादेश के साथ में हमारी सबसे लंबी सीमा है और नेपाल की जो सबसे लंबी सीमा है वह आपके बिहार राज्य के साथ में है। कई बार लोगों को लगता है उत्तर प्रदेश के साथ में है, लेकिन सबसे लंबी सीमा इसकी बिहार राज्य के साथ में है, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। फिर पूछा गया था कि जो हमारे यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है इसका पहले नाम क्या था, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पहले नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या नाम था? Imperial bank of India. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 जून 1806 को बैंक ऑफ कलकत्ता के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। फिर 15 अप्रैल 1840 को इसका नाम हो जाता है बैंक ऑफ बॉम्बे। 1 जुलाई 1843 को इसका नाम होता है बैंक ऑफ महाराष्ट्र। क्या होता है? Bank of Maharashtra. फिर 27 जनवरी 1921 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया होता है और फाइनली 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसका नाम होता है और इसी के साथ में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना भी होती है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो वर्तमान में इसके जो हमारे अध्यक्ष हैं उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। रजनीश कुमार का इन्होंने स्थान लिया था। और आपको ध्यान रखना है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा मुंबई में। फिर पूछा गया था कि 2023 में जो पुरुष विश्व कप होगा इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा, तो ये होगा हमारे देश भारत में। कहां पर? हमारे देश भारत में इसका आयोजन किया जाएगा। अब आयोजन से कई बार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो जो महत्वपूर्ण आयोजन है उनके बारे में मैं आपको बता देता हूं। देखिए 2023 में हमारे पुरुषों का विश्व कप होगा, ये आयोजित होगा भारत में। 2022 में महिलाओं का विश्व कप होगा और ये आयोजित किया जाएगा न्यूजीलैंड में। कहां पर? न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। 2022 में आपके शीतकालीन ओलंपिक खेल होंगे, ये कहां पर होंगे? तो ये चीन में आयोजित किए जाएंगे। 2022 में आपके कॉमनवेल्थ गेम्स भी होंगे जिनका आयोजन इंग्लैंड के बर्मिंघम में किया जाएगा। 2022 में ही आपके एशियाई खेल होंगे, तो एशियाई जो खेल हैं वह चीन में आयोजित किए जाएंगे। इसके अलावा 2024 में आपका ओलंपिक खेल होगा जो कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। 2026 में हमारे शीतकालीन ओलंपिक होंगे, इनका आयोजन इटली के मिलान और कोर्टिना में किया जाएगा। और 2028 में हमारे समर ओलंपिक होंगे और इनका आयोजन लॉस एंजल्स यूएसए में किया जाएगा। तो ये सारे जो ओलंपिक के आयोजन हैं या फिर हमारे कॉमनवेल्थ हो गए, राष्ट्रमंडल खेल हो गए, क्रिकेट के विश्व कप हो गए, इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना है। और इससे पहले यह भी पूछा गया था कि जो हॉकी का विश्व कप है 2023 वाला, वह कहाँ पर आयोजित होगा। तो ध्यान रखिएगा, पुरुषों वाला जो विश्व कप है 2023 में, वो आयोजित होगा हमारे देश भारत में ही। कहाँ पर? उड़ीसा के दो स्थानों पर, एक तो है भुवनेश्वर, दूसरा है राउरकेला। और नीचे कमेंट में आप ये बताइएगा कि अगला जो महिलाओं का हॉकी विश्व कप होगा उसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा, तो ये आपको नीचे कमेंट में बताना है। फिर पूछा गया था कि रविन्द्रनाथ टैगोर को उनकी किस पुस्तक के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। तो आसान सा प्रश्न था, इनकी पुस्तक है गीतांजलि। कौन सी पुस्तक है? गीतांजलि। और 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार इन्हें मिला था। और रविन्द्रनाथ टैगोर जी की बात करते हैं तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले ये पहले भारतीय थे, तो इसीलिए इनका नाम आपको याद रखना है। फिर पूछा गया था कि जो हमारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध था, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है थर्ड आंग्लो मैसूर वार की, ये कब हुआ था? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल मिलाकर के चार आंग्ल मैसूर युद्ध हुए थे। एक तो था सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक, दूसरा था 1780 से चौरासी तक, तीसरा था 1790 से बानवे तक और चौथा था 1799 में। तो आपको ध्यान रखना है कि चार आंग्ल मैसूर युद्ध हुए थे और जो 1799 वाला था इसी में टीपू सुल्तान की डेथ भी हुई थी। तो ये सारे युद्ध जो हमारे मैसूर के शासक थे उनके बीच में और अंग्रेजों के बीच में लड़ा गया था। फिर पूछा गया था एक कि नाइट्रोजन युक्त जो पदार्थ होते हैं वे हमारे किडनी में किसके द्वारा अलग किए जाते हैं? तो ये अलग किए जाते हैं नेफ्रॉन के द्वारा। किसके द्वारा? नेफ्रॉन के द्वारा इसे अलग किया जाता है। अब एग्जैक्ट प्रश्न क्या था, अगर आप में से किसी को याद हो तो नीचे कमेंट में बताइएगा। फिर पूछा गया था कि जो अलाई दरवाजा है इसे बनाने की नींव किसने रखी थी, किंतु इसे पूरा नहीं करवा पाए थे। तो इसकी नींव रखी थी अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा 1311 में इसके निर्माण की शुरुआत करवाई गई थी। हालांकि उसके पहले ही इनकी डेथ हो गई थी। तो इसे हम लोग कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के नाम से भी जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इसके निर्माण की शुरुआत करवाई गई थी। फिर पूछा गया था कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो ये तो बहुत ही आसान सा प्रश्न था कि मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है इसे हम लोग कहते हैं लीवर। क्या है? लीवर हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, the liver is a large reddish brown organ that lie in the right side of belly weighing about three pound. तो it is the largest gland. फिर पूछा गया था कि जो पंचायती राज है इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो ये आप सभी को पता होगा कि जो हमारे उस समय के पीएम थे जवाहरलाल नेहरू जी, उनके द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में इसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ उनसठ में। कब? उन्नीस सौ उनसठ में इसकी शुरुआत हुई थी। और हमारे संविधान में जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था उसके द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज को तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज को और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो हमारे यहाँ पर नगर पालिका होती है उसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। फिर पूछा गया था कि इनमें से कौन सी नॉन वोलाटाइल मेमोरी होती है। तो पहले आपको थोड़ा सा याद रखना है कि नॉन वोलाटाइल मेमोरी होती क्या है। तो हमारे कंप्यूटर की वह मेमोरी कौन सी, हमारे कंप्यूटर की वह मेमोरी जिसमें आपके डेटा सेव रहते हैं, अगर हम लोग कंप्यूटर को ऑफ भी कर देते हैं उस वक्त भी, तो इस प्रकार की मेमोरी को हम नॉन वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। तो इसमें हमारे जो रोम होते हैं यानी कि read x read only memory होते हैं, उनको शामिल किया जाता है। तो इसके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, तो जैसे हमारा हार्ड डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, मैग्नेटिक टेप हो गया, ये सारे नॉन वोलाटाइल मेमोरी के उदाहरण हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है नॉन वोलाटाइल मेमोरी के बारे में। फिर पूछा गया था कि जो मशीन की भाषा होती है इसको कौन बदलता है, तो ये आसान सा प्रश्न था, कंपाइलर होता है जो कि मशीन की भाषा को बदलता है। फिर एक प्रश्न कल का था कि पर्वत से अगर जल चारों दिशाओं में प्रवाहित होता है तो इस क्षेत्र को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इस क्षेत्र को हम लोग अपकेंद्रीय अपवाह या फिर अरीय अपवाह के रूप में जानते हैं। तो अपवाह से ये एक आपका प्रश्न था, हालांकि हाँ हालांकि ये एक टफ प्रश्न था लेकिन आपको ध्यान रखना है। अब इसके एग्जाम्पल कौन से हैं, तो जैसे अगर हम लोग अमरकंटक की बात करते हैं जो कि आपको मध्य प्रदेश में मिलेगा, तो अमरकंटक से आपकी एक नर्मदा नदी निकलती है जो कि पश्चिम में जाती है, एक आपकी वोहिला नदी है, एक आपकी सोन नदी है और यहीं से बगल में महानदी भी गुजरती है। तो जब किसी भी हमारे पर्वत से इस प्रकार से सभी दिशाओं में जल बहता है तो वह एक अपकेंद्रीय या अरीय अपवाह का उदाहरण होता है और ये आपका एक टफ प्रश्न था। आज पूछा गया था कि जो संयुक्त राष्ट्र है उसकी आधिकारिक भाषा कौन सी है, तो आधिकारिक भाषाओं की बात करते हैं तो इसकी छह आधिकारिक भाषा है। कौन कौन सी? अरबी है, चाइनीज है, इंग्लिश है, फ्रेंच है, रशियन है और है स्पेनिश। तो इन सभी के नाम आपको ध्यान रखने हैं, अरबी, चाइनीज, इंग्लिश, फ्रेंच, रशियन और स्पेनिश। तो ये आपके यूएनओ की आधिकारिक भाषा है। फिर पूछा गया था कल कि 2004 में किस पर्यावरणविद को शांति में नोबेल पुरस्कार मिला था, तो ये तो आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा प्रश्न था। और जो हमारे शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार हैं वह एनटीपीसी वालों के फेवरेट हैं। कभी 1988 का पूछ रहे हैं, कभी 2005 का पूछ रहे हैं, कभी 2004 का पूछ रहे हैं। तो यहाँ पर मिला था वंगारी मथाई को। किसे? वंगारी मथाई को, जो कि दक्षिण अफ्रीका की एक महिला थी, ग्रीन बेल्ट आंदोलन की ये संस्थापक थी और इन्हीं को यहाँ पर शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2004 में दिया गया था। फिर पूछा गया था कि भारत में यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। वैसे अगर हम लोग यूनेप के मुख्यालय की बात करते हैं तो ये आपको कहाँ पर मिलेगा? ये मिलेगा नैरोबी में, जो कि केन्या की राजधानी है। और आपको ध्यान रखना है कि यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के इस समय प्रमुख हैं, इनका नाम है इंगर एंडरसन, जो कि हैं डेनमार्क की।
फिर पूछा गया था कि रैट होल माइनिंग किस राज्य में सर्वाधिक प्रचलित है? तो यह एक प्रकार से कोयले की खदान की तकनीक होती है और इसमें जो आपके कोयले की खदान होती है उसमें बिल्कुल अजीबोगरीब तरीके से खुदाई की जाती है। तो ध्यान रखिएगा, रैट होल माइनिंग ये हमारे अधिकांश उत्तरी पूर्वी राज्यों में प्रचलित है और सबसे ज़्यादा आपको मिलेगा ये मेघालय में। कहाँ पर सबसे ज़्यादा ये मिलेगा? मेघालय में। तो ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। हालांकि जो हमारे यहाँ पर एनजीटी है उसके द्वारा 2014 में इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया था। फिर पूछा गया था कि भारत में पहले क्रिकेट क्लब की स्थापना कब हुई थी? तो पहले क्रिकेट क्लब की बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ बानवे में। कब? सत्रह सौ बानवे में। कहाँ पर हुई थी? तो ये आपकी हुई थी कोलकाता में। नाम इसका था कोलकाता क्रिकेट क्लब। क्या नाम था? कोलकाता क्रिकेट क्लब। तो चलिए नीचे कमेंट में जाते जाते ये बताइएगा कि जो दुनिया का सबसे पुराना या सबसे पहला क्रिकेट क्लब है उसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये आपको नीचे कमेंट में बताना है। फिर पूछा गया था कि केरल राज्य में स्थित किस मंदिर में महिलाओं को आठ बजे के बाद में प्रवेश की अनुमति नहीं है? तो कल हालांकि इस प्रश्न के बारे में मैंने आपको बताया था, तो उस समय मैंने आपको बता दिया था सबरीमाला मंदिर के बारे में। तो आपको ध्यान रखना है कि जो केरल में सबरीमाला मंदिर है वहाँ पर महिलाओं के प्रवेश की अनुमति ही नहीं है, चाहे आठ बजे हो चाहे जिस भी टाइम हो। तो दस से पचास वर्ष आयु की जो महिलाएं हैं उनकी अनुमति नहीं है सबरीमाला में। और इस पे इस समय केस भी चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। और केरल में आपको एक मंदिर मिलेगा जिसका नाम है राजा राजेश्वरा। तो राजा राजेश्वरा मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो महिलाएं होती हैं उनको रात्रि में आठ बजे के बाद ही प्रवेश दिया जाता है। पुरुष जब चाहे तब प्रवेश कर सकते हैं, लेकिन महिलाओं को आठ बजे के बाद ही प्रवेश की अनुमति मिलती है। फिर पूछा गया था कि उन्नीस सौ तेईस में किसके साथ मिलकर के मोतीलाल नेहरू के द्वारा स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी? तो ये स्थापना हुई थी चितरंजन दास के साथ में मिलकर के। कहाँ पर हुई थी? तो इलाहाबाद में हुई थी। ध्यान रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उन्नीस सौ तेईस में मोतीलाल नेहरू जी ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी चितरंजन दास के साथ में मिलकर के। कहाँ पर की थी? तो ये इन्होंने किया था इलाहाबाद में। तो इस तरीके से हमने जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न मुझे मिले थे उनके बारे में डिस्कस कर लिया है। पहले शिफ्ट के और भी जो प्रश्न हैं उनको हम लोग आज का जो सेकंड शिफ्ट का वीडियो होगा उसमें डिस्कस कर लेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।